हेलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक तु माई चैनल आपको पता है लास वीडियो में मेरे हजबन ने मेरी सॉलिड वाल्य उड़ाई थी बर ठीक है कभी कभार उनके भी दिन आते हैं तो उनको भी उड़ान देना चाहिए आप लोगों भी बहुत हाके मार के हसे हो हसना सेहत के जरूर डाल दूंगी आप देख लेना तो आज हम बात करने वाले हैं लेक में आईशेडो पैलेट के बारे में तो चलिए देखते हैं इसका रिव्यू लेट्स गेट स्टार्टेड तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरी की पैकिंग में आता है रोज गोल करा का यह कार्ट इस तरी के बारे में लिखा हुआ है यह बहुत ही सुंदर दिखता है वन यू बाइट यू फिल लाइक यह बाइं सम रहली गुट स्टाफ और इस तरी के सापिसे निकालते हैं यह कुछ ब्यूटिफुल पैकिंग में आता है बेस पार्ट है कि जब इस तरी के का ग्लास प यह बाइंज और रश करके और यह मैंने तो तीन साल पहले खरीदा था तो मुझे यह आराउंड 550 रुपीस में कुछ पड़ा था बर राइट नाव ऐ फील के नाइका पे इस अराउंड 650 तो इस बिट ऑन दा हायर रेंज आइटिंग 600 650 में आपको काफी अच्छे पैलेट म जाते हैं if you just see it's beautiful इसके जो एक disadvantage है के glass या mirror नहीं है इसका बट ठीक है इसके जादे एक एप्लिकेटर था जो एक बिल्कुल कुछ कांका नहीं है तो वह मैंने इसको थो कर दिया था तो I mostly use this palette with my fingers बहुत easy fingers से अच्छे से लगता है अगर मैं बात करूं इन सारे colors की क्योंकि आप जब शादी में भी जाते हों कहीं भी जाते हो तो आप को बहुत सारे different color के palette कर क्योंकि कई palette nude होते तो उसमें सिफ brown subtle white वैसे cream color होते हैं बट अगर आपको एक ऐसा palette चाहिए जिसमें आप हर तरके के color जो दिन चैक हो लगा सकते हो दिखने में भी अच्छो तो this is the palette you can just see the colors there are four different very different colors from each other ऐसा नहीं कि gold है तो थोड़ा सा light gold है और dark gold है तो यह कैसे purpose serve कर सकता है कि आप इसको चारो को लेके जाए शादी में और 4-5 इंट होते है शादी में और सारे अलग colors के आपको eyeshadow बन जाएंगे तो this is the best part about this color shade of the light मैं इसको पैकिंग इसको रख सकते हो जब आप बाहर जाते हो यह कहीं पे भी तो आप स्यादा पैलेट्स कैरी नहीं कर सकते हो इसको बहुत कम चीज़ है और यह palette is one of the best palette for carrying in the event मैं आपके इसके swatches बताती हो and trust me guys you will get mesmerized with the swatches इसके बिना base करा यह बहुती super pigmentation देता है can you look at this color this is one of my favorite color in this palette इसको मैं इतना use कर रही हूँ आपको मैंने बताया है कि मैंने 3 साल से use कर रही हूँ फिर भी इसकी quantity mashallah है मतलब अच्छा खासा use करने के बाद भी इब तक finish नहीं हुआ है so I am using it like constantly ऐसा नहीं कि मैंने कुछ और use कर रही हूँ यह यह शेट तो मुझे इतना पसंदे ना कि मैं हर टाइम इसको तो carry करती हूँ चाहे कहीं भी जाओ मैं then I will show you the golden color this is also very nice subtle golden color अभी आपको पता है कि shadow effect अभी आजकल बहुत चल रहा है तो मैं जैसे यह वाला brown color लगा दिया इसके ओपर थोड़ा golden बीच में effect डाल दिया मतलब इतना classy दिखता है यह शायद इतना capture नहीं कर पारा but this is highly pigmented सिफ इन सारे shades में purple color जो है वो थोड़ा सा कम pigmented है like you really need to wipe so much पता नहीं क्यों लेक में का इतना अच्छा है यह palette में सिफ यह color थोड़ा सा कम pigmented ऐसा नहीं के नहीं है इसको लगाने पर यह सुंदर बहुत सुंदर दिखता है but compared to 4 के इन 3 के यह वाला कम है but this is also amazing color like you can just see the variant in the color one is brown one is cold one is purple so every you know different आप अपनी आखों के साथ experiment कर सकते हों जब आप इसको लेके जाते हो one palette is just good to go for you आपको जादा कुछ कहरी करने की जहतने है now I'll swatch the green color for you the green is also awesome color like Lekme brand पे अगर आपको यह सारे beautiful shades shimmer shades मिलते है so then और क्या चाहिए and these are not the chunky shimmers these are satin subtle glitters and it now beautiful लगता है जब भी मैंने से आखों पे लगाया I always got the compliment के इतना सुन्दर क्या है भई यह and this is just a subtle Lekme ka palette so you can just see how the shades are looking they are just beautiful मैं golden पे फिर से थोड़ा लगानी की ट्राइ करते हूं hope यह light effect because it's a sunlight तो यह उस पे इतना effect नहीं दे रहा है but again this is also awesome this is a beautiful golden color so friends now I talk about whether it's a go or whether it's a no yes it's a go palette अगर इसके cons की में बात करूं तो बस एक disadvantage यह है कि थोड़ा expensive है क्योंकि आज की तारिक में बहुत सारे इस range में अच्छे मिलते हैं तो अगर आपको budget के वाइज issue है then you can think के लेना है के नहीं otherwise it's a big thumbs up for me this is an awesome palette thank you guys कि अऑयो नहीं तो बहुत आपको बहुत के लघके टूएर सुब्स भीजयो अपको बहुत दो एक पर जोब्स